हेलो ब्रिवान तो 30 अगस्त 2024 को यूपी पुलिस कांस्टेबल की परिच्छा संपन्न हो चुकी है पहले शिफ्ट में जो प्रस पूछे गए थे उसमें सामान दिन के जो भी प्रस पूछे गए हैं उनको यहां पर करेंगे डिसकस चलिए सुरू करते हैं और देखो यहां पर क्या पुछा गया था इसपेस एक्स पहले निजी तोर पर विथ्त पोशित अंतरिक्ष कायकर्म की सरस्थापना किस ने की थी तो दूस्तों इसपेस-एक्स के बरतमान में मालिक कौन हैं ऐलन है option 20 का correct है अगला question पुछा गया था भारती समिधान का कौन सा अनुच्छेद छमादान से सब्मंदित है छमादान यह मिलेगा आपको पैरा 72 में अनुच्छेद समस्चा के बारे में अधिक से अधिक असपस्ट विचार प्राप्त करने लिए छेत्र अध्यन के समय नियमों को लागू करने वाला जो अनुसंधान है उसको क्या कहते हैं तो देको एक तो यह आउट अपस लिपस्ट के बार पूशा गया है और फिर भी यहां पर जो उत्तर है वह option A है अनुसंधान विचलेशन यह इसका उत्तर बनेगा फिर अगला क्योश्चन है कि केंद्री क्रिसी विच्ट विच्ट विद्याले कहां परिश्थित है केंद्री क्रिसी विच्ट विच्ट विद्याले तो दोस्तों यह मिलेगा आपको मड़ीपूर में option D correct है आर उसमें सही option यही था कि एक ऐसे सासी निकाय के रूप में विच्ट करके जो सभी आर्कर्टिक देशों के लिए कानोनों और विच्ट को निर्देशित करता है तो यही इसमें जो विकल्ब थे उसमें सही विकल्ब था भारफ के पहले राश्ट पती कोन बने थे तो इसका उ उत्तर होगा इसका option B सदस्यों की सिवा करना सहकारी समित का प्रात्मिक उद्देश से माना जाता है साइबर सुरक्षा के लिए निकित में कौन से संस्था जिम्यदार है तो दोस्तों साइबर सुरक्षा के लिए आपके मोबाइल पर कई बार मेसेज आया होगा सर्टिन से तो यही जो संस्ता है यही साइबर सुरक्षाक्री जिम्यदार बाने जाती है तो बिकल्प भी आपका करेक्ट है सोफिया किस दिसकी राज़ानी है तो यहां पर ना तो बंगलादेश की है ना बेनीन की है ना तो अफगानिस्तान की है यह बुलगारिया की राज़ानी है स किसने सुझा दिया था कि हर व्यक्ति का एक वीसिष्ट रख्त सम्मूं होता है अब ये प्रसंद बड़ा important है किस ने सुझा दिया था कि हर व्यक्ति का एक विसिष्ट रख्त सम्मूं होता है और इसका उत्तर था option a land skinner अगला question मानवा धिकार में दोनों सामिल होते हैं यानि कि यहां पर जो दूर्ण दिये गए हैं उसमें कौन से दो हैं जो कि मानवा धिकार में सामिल होते हैं तो दोस्तों यह होगा आपका स्वतंदरता तो मिलती हैं आपको लेकिन दाइत भी आपका होता है तो विकल्प a आपका यहां पर correct है कौन सा प्राचिन ग्रंत संगीत नृत्य और नाटक पर विश्तित लेक के लिए जाना जाता है तो दोस्तों वेदों में यह नहीं मिलेगा आपको ना तो मनुश्पित ही में मिलेगा और ना ही अर्थसास्त्र में नाम से यस्पस्ट यह वित्ती सहता प्रतान करता है तो विकल्पों में यही विकल्प यहां पर correct था हरित क्रांती जिसने कई विकासिल देशों में कृसी उत्पादन में उलेखनिंग धंगसी प्रिद्धी की तो हरित क्रांती में क्या सामिल था उच उपज किस्प के 20 सामिल थे और आसानिक प्रतान मंद्री जंधन योजना की सुरुबात कब हुई थी तो दोस्तों यह जो योजना थी यह शुरूई थी अठाईस अगस्त 2014 को हाली में इसकी जो दस्वी वर्सगांठ मनाई गई है अठाईस अगस्त को ही तो यह भी आप याद रखिएगा निकित में कौन सा देश भारत के साथ भूमी साजा नहीं करता है तो मिया Hagertu करता है बांगलादेश भी करता है चीन भी करता है मालदीव नहीं करता है तो यह हमारा बने गा आंसर फिर अगला question है Green Finance किस तरह से सतथ विकास का समर्थन करता है तो Green Finance क्या होता है पारियावरण के अनुकुल GST दर है वो क्या है तो दोस्तों जो वाइड गूर्स होते हैं जो लगजरी आइटम होते हैं उस पर जो GST लगाई जाती है वो मैक्सिमम है 28% की यानि कि इसका सभी जबाब आप्सन भी है अंक्टाड का फुल फार्म पुछ लिया था अंक्टाड का फुल फार्म पुछा था United Nations Conference on Trade and Development यह पुछा था तो अंक्टाड के बारे में पढ़ की जाईएगा सद्गती उस तक किस पर जिस पर एक फिल्म बनी है सद्गती आपको याद होगा आपने पढ़ा होगा एजन संगर प्रसाथ की एक कहानी है सद्गती तो आप्सन इसका D से ही है और किस पूर भारत प्रथान मंत्री को भारत रत्न नहीं मिला था भारत रत्न किस पूर प्रथान मंत्री को नहीं मिला था तो मनमोंस जी को नहीं मिला बाकी नरसिमा राओ को भी मिला लालबादु सास्ती जी को मिला और चरण सिंग जी को भी मिला था तो यहाँ पर सही जिवाब आप्सन ए है भारत में प्रथम जन्गरना किस सासक के समय आजिद की गई थी तो लाजमयो के समय इसमें उत्तर है ऑप्षण डी और किस युद्ध से भारत में ब्रिटिस आपनेश्वी सासन की शुरुआत थी तो शुरुआत हो चोंगी थी प्लासिक युद्ध से इसका उत्तर यही होगा बर्चो स्थापित होता है बक्सर के युद्ध से तो 757 में यह उद्वा था और इसी से आपने स्वी ससन की सुरुवात हुई थी तो बिकल्प से आपका सही होगा सहरी करण का एक महदपूर्ण पर्यावरणी प्रभाव क्या होता है तो बढ़ी होई है रहाली यह तो गलत होगा पाने की गुण वत्तम शुदार यह भी नहीं हो सकता ना तो वाई प्रद्शों में कमी आएगी तो सही जबाब बनेगा उच्छ कारपनों सर्जन ऑप्सन भी वेयर प्रतम विशुद्य की सुरुवात कभी थी यह प्रस्ट भी आया था तो उनिस्सों चोदर में और इसमाप दो आता उनिस्सों अठारा में भारत का सबसे बड़ा बन पुछा था तो यह आपका सुंदर बन है विकल डी आपका करेक्ट है और इसका पूछा कहाती न पुठाथ क्से बतु हाट यह है ब्रटम चुचा किस नव से बता करेंगे और सबसक्रा क्या है तो भारत में जुयक्त के जर्नक कौन माने जाते हैं जीहिए treating ये जो GST आई थी यह अट्रल भीहारी बाजपई की समय में आई थी वीजे केलकर समिती जो बनी थी वो अट्रल भीहारी बाजपई की समय में ही बनी थी अब यहां पर वीजे केलकर का उलेक नहीं है तो AB बाजपई is your correct answer अगला कुछन पुछा किया था कि Instagram story और Snapchat के समान fleets की अधाना किसने पेस की है fleets की अधाना जो है यह मिलेगा आपको एक्स में जिसको अब आप ट्विटर के नाम से जानते हैं कुछन था कि किसका अर्थ है किसी अन्यविक्त की website पर बल पुरुवक नेंतरन करना मतलब hijacking की बात हो रही है तो इसका उतर बनेगा वेब hijacking option D correct है भारत और बांगलादस के बीच किस नदी के कारण विवाद दत्बन हुआ है तो याद होगा आपको भारत और बांगलादस के बीच में तीस्ता नदी का विवाद है option B correct है कौन सा सब्द विशिस्ट नियमों के अनुसार टिपड़ियों को संख्याय निर्दिस्ट करने क प्रक्रिया का वरणन करता है तो विशिस्ट नियमों के अनुसार टिपड़ियों को संख्याय निर्दिस्ट करने का प्रक्रिया का वरणन करता है तो इसे क्या कहेंगे आप नमूना लेना यानि कि प्रतिचयन sampling option D correct है भारति समिदान का कौन सा अनुचिद वाग स्वातम त बताई होगा यानि कि इसमें जो बिकल्प है उसमें सी सही है सूरत्वार बिकल्प और 2011 की जनगरना के अनुसार भारत में कुल बनावारन अब देखो प्रस्न क्या है जनगरना और पूछ किया रहे है बनावारन तो यह तो आपका जो इस्टेट फार्टेस रिपोर्ट आत होते हैं धन्यवाद आपका वीडियो अच्छा रहा है तो लाइक और शेर कर दीजिएगा आपका बहुत बहुत धन्यवाद